मैं आप सबका Jeewan Jyoti Biology चैनल में वेलकम करती हूँ और एक नया टॉपिक का क्वेश्चन बैंक लेकर आपके सामने आ रही हूँ, वो जो कि क्लास नाइन्थ के लिए। आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। चलिए आइए पहले चैनल का इंट्रोडक्शन और उसके बाद फिर digestive system क्या कह रहे हैं ये, यहाँ से शुरू करते हैं। Important question of digestion and digestive system for class ninth only, right? Exam pattern के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं। अच्छा, अब एक नया ट्रेंड कि एक छोटा सा टेक्स्ट दिया हुआ है और वो टेक्स्ट बेस्ड क्वेश्चन को पूछ रहे हैं, यानी पूरे पहले इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं आपको, फिर वो इन्फॉर्मेशन का क्वेश्चन पूछ रहे हैं। आइए चलते हैं, पहले इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं हम लोग। कहना क्या चाहते हैं ये, ये कह रहे हैं कि द फूड, यहाँ से स्टार्ट करते हैं जो टेक्स्ट इन्होंने लिखा, कह रहे हैं the food that we eat gets broken down, digestion की डेफिनेशन दे दी, इनटू सिंपलर पार्ट। सिंपलर का मतलब होता है कि हम कॉम्प्लेक्स से सिंपल की तरफ जा रहे हैं। लिख लेते हैं हम कॉम्प्लेक्स फूड से सिंपल की तरफ जा रहे हैं। एक छोटा सा एग्जाम्पल देंगे इसका, वो एग्जाम्पल ये होगा क्या, जैसे फॉर एग्जाम्पल कि अगर हम लोगों ने स्टार्च खाया है तो उस स्टार्च से हम उसकी यूनिट ग्लूकोज बनाएंगे। स्टार्च कॉम्प्लेक्स है और ग्लूकोज सिंपल। तो फिर से पढ़ते हैं, the food that we eat gets broken down into simpler compounds for absorption, यानी हमने जो खाया है उसको हमें ब्लड तक एब्जॉर्ब करना है और एब्जॉर्ब करने के लिए ज़रूरी है कि हम सिंपल पार्ट में उसे कन्वर्ट करें, यानी कॉम्प्लेक्स को सिंपल बनाएं। एक और एग्जाम्पल दे देते हैं, अगर हम लोग प्रोटीन खा रहे हैं ना, अगर हमने प्रोटीन खाया, ठीक है, फूड में, तो प्रोटीन कॉम्प्लेक्स है, उसका जो हम सिंपल बनाएंगे उसके लिए हम वर्ड यूज़ करेंगे एमिनो एसिड। तो ये हुआ इस सेंटेंस का meaning. The food we eat gets broken down into simpler compounds for absorption. There are various enzymes, एक नया word, and hormones secreted by various glands. अब ग्लैंड्स में कौन-कौन सी ग्लैंड्स आ जाएंगी? एक ग्लैंड तो हमारे हो जाएगी यहाँ पे जो सेलेवरी ग्लैंड जो माउथ में है, यानी हम माउथ में सेलेवरी ग्लैंड ले लेंगे। एक च-, एक काम ये होगा, और दूसरा काम क्या होगा कि लीवर लेंगे, एक ग्लैंड लीवर आएगा, दूसरा ग्लैंड pancreas आएगा। So various glands and cells of the digestive system, इसकी बात हो रही है। नेक्स्ट चलते, which facilitates digestion of food. The undigested food is expelled out of the body through the anus, यानी जो भी फूड अनडाइजेस्टेड रह गया, जिसका डाइजेशन नहीं हुआ, उस अनडाइजेस्टेड फूड को हम लोग एनस के थ्रू बाहर निकाल देते हैं। फिर क्या कह रहे हैं, the main organs of the digestive system include mouth, pharynx, oesophagus. चलो ठीक, यानी माउथ हो गया, pharynx हो गया और oesophagus हो गया। अब क्या कह रहे हैं ये? कह रहे हैं stomach, small and large intestine एक सीक्वेंस में चले। उनने फर्स्ट प्लेस इसको दिया, सेकंड इसको दिया, थर्ड oesophagus को दिया, स्टमक को दिया fourth, small and large intestine में स्मॉल फिफ्थ हो गया, लार्ज इंटेस्टाइन जो है वो सिक्स्थ हो गया, फिर रेक्टम सेवेंथ और एनस, यानी इतना पार्ट इन्होंने दिखा दिया। ठीक है, अब क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं इस पूरे टेक्स्ट में से हमने एक पूरी एक स्टोरी जैसी कंपोनेंट ले लिया कि डाइजेशन कर रहे हैं हम लोग, कॉम्प्लेक्स से सिंपल की तरफ जा रहे हैं और ये डाइजेस्टिव पार्ट्स इन्होंने लिख दिए ऑर्गन्स के नाम। There are various types of digestive glands present, that is for example, ये फॉर एग्जाम्पल का साइन है, salivary glands, pancreas, liver etcetera. एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको यहाँ दूंगी कि लीवर digestive system का लार्जेस्ट ग्लैंड है, लार्जेस्ट ग्लैंड, सबसे बड़ी ग्लैंड है लीवर। और दूसरी इंफॉर्मेशन आपको ये देंगे कि ये कोई भी एंजाइम सिक्रीट नहीं करता। Liver does not secrete any enzyme in digestive system. Liver के पास एक ही जिम्मेदारी है और वो है बाइल सिक्रीट करने की। ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, अगर बाइल ना हो तो फैट का डाइजेशन नहीं होगा। अब ये तो हो गई हमारे पास इंफॉर्मेशन, ठीक है, एनालिसिस करने के लिए इंफॉर्मेशन दे दी। अब हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर वन पे, यहाँ से स्टार्ट हो कह रहे हैं the enzymes present in pancreatic juice, pancreatic juice में कौन कौन से एंजाइम्स प्रेजेंट हैं। अब इस पैसेज में तो इन्फॉर्मेशन है नहीं, और उन्होंने पैसेज से आपको digestive system से अटैच कर दिया कि भाई ये जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है वो digestive system का है। अब हम पैंक्रियाटिक जूस के डाइजेस्टिव एंजाइम्स का पता लगाते हैं। चलिए आइए देखते हैं क्या कह रहे हैं। कह रहे हैं ए ऑप्शन दिया इन्होंने, कह रहे हैं amylase, trypsinogen, peptidase and rennin. Rennin को एक कैच कर ले बच्चों, रेनिन एक ऐसा एंजाइम है जो स्टमक में निकलता है, ठीक, और हमें पैंक्रियाटिक जूस का पता करना है। पैंक्रियाटिक जूस ड्यूडेनम में जाकर मिलता है। चलिए आइए थोड़ा सा एक डायग्राम बना के आपको इस क्वेश्चन से ऐड ऑन करवा देते हैं। डायग्राम को यहाँ स्पेस है यहाँ बना लेते हैं और डायग्राम बनाना है इसलिए ऐसे आ जाते हैं, पॉइंट चेंज येलो से समझा जाए और दूसरे से डायग्राम बनाया जाए। देखिए आप माउथ से चले, इसको माउथ समझ लें आप, ये ये हमें आगे pharynx, नीचे गए oesophagus, ठीक, डायाफ्राम बना लिया, ये स्टमक बनाया यू, और ये ड्यूडेनम बना दिया है। क्योंकि मैं सब वर्बली बता रही हूँ ना, इसलिए मैं कुछ चीज़ें ये लिख दूँ। फाइनल एंड फाइनल डेस्टिनेशन ये जो स्टमक है, S T O M A C H stomach लिख दिया। अब जो pancreas है ना वो इस ड्यूडेनम में खुलता है यहाँ, यानी पैंक्रियाटिक ग्लैंड को हम लोग यहाँ बना लेते हैं। ये बना लिया pancreas, ये लीवर इधर होगा, इस तरफ, यहाँ लीवर का जूस गॉल ब्लैडर में इकट्ठा होगा और गॉल ब्लैडर की डक्ट आके पैंक्रियाटिक डक्ट से मिल जाएगी ऐसे, और फिर इनसे मिलके एक कॉमन डक्ट जाके ड्यूडेनम में खुलती है। तो हम ड्यूडेनम लेबल कर लेते हैं, this is D U O D E N U M. अब ये ड्यूडेनम जो है इसी को हम लोग स्मॉल इंटेस्टाइन का पहला पार्ट, फर्स्ट पार्ट है ना, first part, first part of small intestine कहते हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन को एस आई लिखकर काम चलाते हैं, ठीक। तो जो ये pancreas ग्लैंड है इसको लिखते हैं P A N C R E A S E, ये लिखा हमने। जो pancreas ग्लैंड है ना उसका जो एंजाइम है वो यहाँ ड्यूडिनम में पोर हो रहा है, यहाँ पोर हो रहा है। तो जो रेनिन है वो रेनिन तो स्टमक में निकलता है, यानी यहाँ निकल रहा है। तो जब तक जहाँ जहाँ रेनिन लिखा है वो ऑप्शन हो ही नहीं सकता, क्योंकि हम लोगों को पैंक्रियाटिक जूस चाहिए। यानी रेनिन ए में लिखा है, बी में देखिए यहाँ भी रेनिन लिखा है तो इसको भी हटा देंगे, ये स्टमक में निकलता है। और स्टमक में पेप्सिन भी निकलता है तो इसको भी हटा देंगे, यानी डी भी ऑप्शन नहीं होगा। अब यहाँ पे जो हमें ऑप्शन मिलेगा वो मिलेगा, जो करेक्ट ऑप्शन मिलेगा वो करेक्ट ऑप्शन हमारा होगा ये बी पार्ट, यानी trypsinogen, lipase, amylase, pro carboxypeptidase, ये प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम है ये भी, ठीक है। तो यहाँ हम ऑप्शन लेकर आते हैं that is B. ये क्लास नाइन्थ की सलीना पब्लिकेशन की बुक में इस एंजाइम का नाम नहीं दिया है, but the correct option is this one. अच्छा, अब चलते हैं अगला क्वेश्चन, क्या कह रहे हैं आप? नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ आगे कह रहे हैं हमसे कि which gland produces bicarbonate ions, है ना। अब बाइकार्बोनेट आयंस का पहले हम लोग फॉर्मूला लिख लेते हैं। क्या है बाइकार्बोनेट? बाइकार्बोनेट हो गया H C O three minus. सीधी सी बात है कि ये बाइकार्बोनेट कहाँ से आएगा? सोडियम बाइकार्बोनेट से, that is N A H C O three. अब ये सोडियम बाइकार्बोनेट सॉल्ट है, ये आयन है, चार्ज लगा है इसके ऊपर, इसलिए आयन कह रहे हैं। इस पे एक सिंगल माइनस का चार्ज होगा। ये आयन जो है वो बाइल जूस में पाया जाता है, ये बाइल जूस में होता है, ठीक है। अगर ये बाइल जूस में होता है तो बाइल जूस लीवर निकालता है। अभी पढ़ा हम लोगों ने, ये लीवर बना हुआ है, लीवर लिख लेते हैं यहाँ पे ये। तो अब ये क्या कह रहे हैं कि which gland produces bicarbonate ions and trypsin. तो हमें दो चीज़ें देखनी है, पहले हम बाइकार्बोनेट को ढूंढ लें। तो इन चार ऑप्शन में ए बी सी डी में फर्स्ट वाला पार्ट लीवर में बी है, देखिए बी में लीवर लिखा हुआ है, और जो ट्रिप्सिन एंजाइम है वो pancreas निकालता है, यानी इसका जो सही ऑप्शन होगा वो बी होगा। बाकी पर से आपका कंफ्यूजन ना हो इसलिए हम लोग इस टिक को हटा ले रहे हैं। तो ये हमें मिल गया नेक्स्ट क्वेश्चन और उसका आंसर, ठीक। अगला कह रहे हैं कि इन्फेंट्स यानी बच्चों के गैस्ट्रिक जूस में, स्टमक में, यहाँ है ना, कंटेन्स कौन सा एंजाइम होना चाहिए। तो देखो भाई, जो चिल्ड्रन होते हैं ना, बच्चे 12-13 साल तक, उनको बेसिकली फूड में क्या दिया जाता है, इनके जो चिल्ड्रन होते हैं उनके फूड में होता है बेसिकली मिल्क, है ना, और मिल्क को डाइजेस्ट करने वाले एंजाइम का नाम है रेनिन। तो हम लिख लेते हैं यहाँ पे R E double N I N. अब रेनिन वर्ड को हमें इस क्वेश्चन के ऑप्शन में ढूंढना है ना, कह रहे बच्चों के गैस्ट्रिक जूस में क्या कंटेंट में होना चाहिए, मैक्सिमम क्या होना चाहिए। तो पहले वाले तो ऑप्शन में रेनिन दिख ही नहीं रहा है, सेकेंड ऑप्शन पे जाते हैं तो रेनिन दिख रहा है, तो पहले बी देख लेते हैं। देखिए यहाँ पे रेनिन दिख रहा है और यहाँ भी रेनिन दिख रहा है, बट जो डी ऑप्शन है उसमें रेनिन के साथ लाइपेज दिख रहा है। लाइपेज फैट को डाइजेस्ट करता है और हमें पता है कि स्टमक में फैट का डाइजेशन नहीं होता, नो फैट डाइजेशन नहीं होगा, क्योंकि यहाँ तक फैट का इमल्सिफिकेशन नहीं होता, क्योंकि यहाँ तक बाइल जूस नहीं मिला होता। जब तक फूड में बाइल जूस नहीं मिलेगा, यानी गॉल ब्लैडर से ड्यूडिनम में जब बाइल जूस आता है, यहाँ पे जब बाइल जूस आता है तब फैट का डाइजेशन शुरू होता है, यानी डी वाला ऑप्शन तो हो नहीं सकता। अब बचा बी, तो इसका करेक्ट आंसर है बी। यहाँ भी आपका कंफ्यूजन हटाने के लिए बाकी सारी चीज़ें हटा ली जाएं ताकि हमें सही आंसर पता चल जाए। ये चल गया हमें सही आंसर पता जी। अभी कह रहे हैं what are enzymes, सीधे सीधे आप आंसर लिखिए, एंजाइम्स आर बायोकैटालिस्ट, ठीक है, कैटालिस्ट, कैटा नहीं जी थोड़ी सी एरर हो रही है मुझसे, कैटालिस्ट बायो कैटालिस्ट लिख लेते हैं। अब बायो कैटालिस्ट क्या होता है, अब आते हैं बायो कैटालिस्ट क्या होता है, ठीक है। बायो कैटालिस्ट ये होता है कि हम सारी DIGESTION की जितनी इक्वेशंस हैं उनको स्पीड अप करेंगे, स्पीड बढ़ाएंगे उनकी, यानी स्पीड बढ़ाने के लिए हमको एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है। अगला क्या कह रहे हैं, what are its main characteristic, किसकी, एंजाइम का कैरेक्टरिस्टिक पूछ रहे हैं। तो पहले तो ये लिखें कि राइबोजाइम को छोड़कर ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन, तो हम पहला पॉइंट लिख सकते हैं ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन, ये हो गए ऑल एंजाइम्स आर प्रोटीन, पहला पॉइंट, बहुत सिंपल पॉइंट, ठीक है। बहुत ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये डीनेचर्ड, डीनेचर्ड हो जाएंगे, ठीक है। तो हम दूसरा पॉइंट लिखेंगे कि suitable temperature for their activity is 25 to max 35 degree centigrade. Body temperature भी 37 होता है, जरा सा बढ़ जाए तो हमें मेडिसिन खानी पड़ती है। तो ये हो गया इसका सुटेबल टेम्परेचर। तो यहाँ तो एक कंडीशन ये ले ली। एक और बता देते हैं, तीसरा पॉइंट, थर्ड ये है कि ये स्पेसिफिक होते हैं और ये स्पेसिफिक सबस्ट्रेट के लिए भी होते हैं। स्पेसिफिक फॉर सबस्ट्रेट यानी जो प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम है वो फैट पे काम नहीं करेगा, फैट वाला कार्बोहाइड्रेट पे नहीं करेगा। And it is specific for pH also, यानी जो एसिडिक मीडियम में काम कर रहा है वो बेसिक में काम नहीं करेगा, जो बेसिक मीडियम में काम कर रहा है वो एसिडिक में काम नहीं करेगा। ठीक, अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं why one should not talk while eating. किसी भी व्यक्ति को, नॉर्मल सेइंग है ये, बड़े बूढ़े कहते हैं कि खाना खाते समय हमें बात नहीं करनी चाहिए। अच्छा रीज़न जान लेते हैं क्यों नहीं करनी चाहिए। भाई ऐसा है कि जो माउथ से बोलने के लिए ना, हमने जब बोलते हैं तो हमें बोलने के लिए चाहिए होती है air, we need air. Voice cord को या वोकल कॉर्ड को एक्टिवेट करने के लिए हमें एयर चाहिए, बिना वाइब्रेशन के आवाज़ नहीं आएगी। बात करनी है ना, वो मना कर रहे हैं ना, कह रहे हैं खाना खाते समय आपको टॉकिंग नहीं करनी है। घर में दादी बाबा मम्मी पापा सब यही कहते हैं। रीज़न क्या है देख लेते हैं। देखिए आप, ये बनाई एक ह्यूमन नोज, नोज के नीचे ये बना लिया लिप्स और ये हमने चीक पोर्शन बना लिया, ऐसे यूँ बना लिया पहचानने के लिए। ठीक, अब ये जा रहा है फूड पाइप। ठीक है, अब ये सामने देखते रहेंगे हम लोग कि क्या चल रहा है आखिर। और ये जा रहा है नोज का विंड पाइप। एक पोजीशन आती है जब ये पैसेज कॉमन हो जाता है, विंड पाइप आ गया आगे, ऐसे आया और ये कॉमन हो गया, और जो फूड पाइप है वो चला गया पीछे, विंड पाइप के पीछे, ऐसे आ गया, ऐसे है ना, यानी फूड पाइप ऐसे जा रहा है, ये खाना ऐसे जाएगा और उसको यहाँ आना है। इसको लिख लिया जाए, ये हो गया फूड पाइप। ठीक है, ये हो गया फूड पाइप, और ये क्या हो गया विंड पाइप, ये हो गया विंड पाइप। विंड पाइप माने क्या, ट्रैकिया। अच्छा, ये हमारा नेज़ल चैम्बर से आ रहा है, है ना, तो यहाँ हम लिख लेते हैं नेज़ल चैम्बर से आने वाला पाइप है, तो नेज़ल चैम्बर लिख लेते हैं। नेज़ल चैम्बर से आपको ये पता चलेगा कि एयर आ रही है। और जो ये कॉमन पैसेज बना ना, इस कॉमन पैसेज को हम लोग कहते हैं pharynx, P H A R Y N X. ठीक है, अब जरा फूड का रूप रंग देख लीजिए। खाना खाया हमने, खाना चबाया हमने, यहाँ से लिया था खाना, ये माउथ से यहाँ से अंदर गया, खाने को चबा लिया तो बोलस बन गया। यहाँ पे एक फ्लैप लगा हुआ है ऐसे यूँ, ठीक। अब ये जब फूड अंदर जाएगा, ये फूड अंदर जाएगा तो ये जैसे जैसे आगे बढ़ता है इस फ्लैप के ऊपर प्रेशर क्रिएट करता है, इसके ऊपर प्रेशर क्रिएट करेगा। जैसे जैसे फ्लैप के ऊपर प्रेशर क्रिएट होता है वो फ्लैप आगे की ओर बेंड होता हुआ विंड पाइप को क्लोज कर देता है, ऐसे क्लोज कर देगा और इस फूड के लिए पैसेज इधर के लिए बन जाएगा, फूड यहाँ आ जाएगा। तो ये पैसेज है क्या, ये विंड पाइप को क्लोज कर दिया गया ना, ये जो जिससे क्लोज किया गया उस फ्लैप को हम लोग कहते हैं epiglottis, G L O double T I S. तो हम सेंटेंस कैसे लिखेंगे, लिखेंगे कि when we swallow food, S W A double L O, जब हम किसी खाने को निगलते हैं या बोलस को निगलते हैं, then wind pipe is closed with epiglottis. Wind pipe को epiglottis ने क्लोज कर दिया। जब एयर अंदर जा ही नहीं रही है तो साउंड प्रोड्यूस कैसे होगी? अब अगर हमने साउंड को ज़बरदस्ती प्रोड्यूस करने की कोशिश की, यानी खाना खाते समय हमने बात करने की कोशिश की, तो उस कंडीशन में ये epiglottis को हटना होगा। और अगर epiglottis हटा तो इस फूड की रॉन्ग एंट्री हो सकती है, यानी फूड यहाँ जाने के बजाय यहाँ जा सकता है। और अगर रॉन्ग एंट्री हुई तो ये इंसान मर जाएगा, डेड हो जाएगा, तुरंत डेथ हो जाएगी इसकी। इसीलिए कहा जाता है खाना खाते समय बात ना करें। अब इस आंसर को लिखा कैसे जाए? लिखने का प्रोसीजर ये है कि इसको भी थोड़ा सा स्पेस ले लिया जाए तो समझ में आइए, चलते हैं यहाँ लिखते हैं। लिखने का तरीका ये कि आपको लिखना है कि for speaking we need air, point number one ये आएगा, right. Air vibrates vocal cord, vocal cord को वाइब्रेट करेंगे तो हमें आवाज़ सुनाई पड़ेगी। But next condition, but while eating, है ना, जब हम खाना खा रहे हैं तो हमें विंड, विंड पाइप को क्लोज करना है। While eating wind pipe is closed, किसके through? Through epiglottis. To avoid wrong entry of food, है ना, नेक्स्ट स्टेटमेंट होगा कि हमें फूड की रॉन्ग एंट्री नहीं करनी है। और as the wind pipe is closed during swallowing of food then this talking is not allowed. ये हो गया आपका आंसर। ये भी Story based question है। एक कहानी बता दें that it is normally there into the saying that we are not allowed to talk while, while eating और वाइल स्वेलिंग the food. बस अब ये देखिए क्वेश्चन बन के रेडी है और आपको बताना है। आपको लिखते समय किसी भी डायग्राम को ड्रॉ करने की ज़रूरत नहीं है, आपको ये पॉइंट समझाने थे कि कैसे लिखा जाएगा, इसलिए डायग्राम को बनाया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्या कह रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन? नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है enzyme responsible for digestion of fat. इसका आंसर तो यही लिख लेते हैं और इसका आंसर है lipase, L I P A S E. फिर कह रहे हैं absorption of digested food is maximum in small intestine that is ileum.
ठीक है, गिव रीज़न। तो पहले एक इलियम का डायग्राम बना के आपको दिखा देते हैं। स्मॉल इंटेस्टाइन है कहाँ, चलिए ठीक है, स्मॉल इंटेस्टाइन को पहले ये शॉर्ट फॉर्म में बनाते हैं। स्टमक बनाया ऐसे, ये स्टमक बनाया S T O M A C H, और ये स्टमक आगे जाके लार्ज इंटेस्टाइन के को ऊपर से देखिए तो लार्ज इंटेस्टाइन का स्ट्रक्चर पहले दिखेगा, पर ये स्मॉल इंटेस्टाइन ऐसे स्ट्रक्चर बनाता है, लॉन्ग स्ट्रक्चर बनाया ये स्मॉल इंटेस्टाइन, और इसका इस वाले पार्ट में हमें मिलेगा villus, V I double L U S. तो अब इस स्मॉल इंटेस्टाइन के इलियम पार्ट की, है ना, इस पार्ट का सेक्शन काटना है, ऐसे करके ओपन कर देना है। ओपन करेंगे जब इसको खोलेंगे विलस को जब देखने के लिए किस पार्ट को ओपन करना है हमें, कहा गया ये I L E U M, यानी इसको अगर हम लेबलिंग कर दें तो I L E U M आ रहा है। अब जब इसको खोला, कट किया अंदर, तो ये कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है अंदर की तरफ से, एक ले एक लेयर बाहर वाली है और जो अंदर है उसमें विलस दिख रहा है, यूँ लॉन्गिट्यूडनली कट किया है तो इसमें यूँ दिख रहा है, ठीक है। और डाइजेस्टेड फूड, फूड को हमने कलर रेड लिया हुआ तो, तो रेडी कर लेते हैं। डाइजेस्टेड फूड इसके ऊपर ऐसे ट्रेवल करेगा यूँ, यानी अल्टीमेटली इस फूड को इसके अंदर एब्जॉर्ब होना है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि ऐसे कौन से एडेप्टेशन हैं जो विलस में एब्जॉर्प्शन में हेल्प करते हैं। तो एक बड़ा सा विलस बना लेते हैं ऐसे, ये विलस बना लिए, ऐसे बना लिए। ये विलस अंदर की तरफ एक सिंगल एपिथेलियम का बना हुआ लेयर है, ऐसे यूँ यूँ ऐसे बना दिया, वन सेल्ड थिंग थिन, एक ही सेल का बना हुआ है, एक सेल का बना हुआ है, ठीक है। ये चलिए हम लोग ऐसे आ गए और ये बना दिया। अब फूड तो इसके ऊपर ट्रैवल कर रहा है ना, फूड तो इसके ऊपर ट्रैवल कर रहा है ना, हमें फूड को तो डाइजेस्ट करना है। ये है, ये सिंपल फूड है, डाइजेस्ट किया हुआ सिंपल फूड है, एकदम सिंपल फूड है, ये सिंपल फूड हो गया, सिंपल फॉर्म में है, सिंपल कंपाउंड। काम क्या करना है, एब्जॉर्प्शन करना है, है ना, ये A B S O R P ये कर रहे हैं एब्जॉर्प्शन। तो कह रहे हैं ऐसे कौन से एडेप्टेशन है, तो पहले तो एक ब्लड सप्लाई बनाइए आप, ये गई ब्लड सप्लाई जा रही है, आर्टरी वेन कैपिलरी सब ऐसे जुड़ेगा ये, यानी इसकी लेबलिंग करेंगे तो C A P I double L A R Y. अच्छा, अब ये पूरा इसी से काम नहीं चलता, बीच में एक येलो कलर का लैक्टियल भी होता है, ये ऐसे जा रहा है, लिम्फेटिक सिस्टम में जाके ओपन होता है। अब इसकी भी लेबलिंग कर लेते हैं, ये हो जाएगा L A C T E A lacteal. अब इस डाइजेस्टेड फूड में से यहाँ, यहाँ से यहाँ तक, पहले इस वॉल में गया, डिफ्यूज़ हो रहा है, है ना, लिक्विड के फॉर्म में, फिर ब्लड में गया। ब्लड की बात हो रही है, कैपिलरी में गया। तो कैपिलरी में क्या क्या गया? C A P I double L A R Y, ठीक है। कैपिलरी में क्या क्या गया? कैपिलरी में एमिनो एसिड गया, ये गया, और कैपिलरी में सिंपल शुगर यानी मोनोसेक्राइड गया, M O N O S A double C H E R I, ये मोनोसेक्राइड गया, ठीक है। क्या हो सकता है मोनोसेक्राइड में? यानी ग्लूकोज गया, शुक्रोज गया, शुक्रोज तो शुक्रोज तो डाइसेक्राइड, इसको हटाएंगे, फ्रक्टोज गया, ग्लूकोज गया, फिर फ्रक्टोज गया, ठीक है, गैलेक्टोज गया, लिख लेते गैलेक्टोज भी अगर गया तो ये गैलेक्टोज गया, डाइजेस्ट होके ये, ये गया। कहाँ गया ये सब कुछ? ये सब कुछ ब्लड की कैपिलरी में गया, ये ब्लड में गया, यहाँ आ गए। अब ये लैक्टियल जी क्यों है? तो लैक्टियल जी को यहाँ लिख लेते हैं। लैक्टियल में क्या जा रहा है? लैक्टियल में जाएगा fatty acid, fatty acid and glycerol, G L Y C E R O L. क्यों भाई, ये किसके डाइजेशन से बने हैं? ये फैट के डाइजेशन से बने हैं। तो फिलहाल वो पूछेंगे कि इसके दो एडेप्टेशन बताइए विलस के। दो एडेप्टेशन किस लिए? हमें फूड को एब्जॉर्ब करना है इसलिए, इस काम के लिए दो एडेप्टेशन। तो पहला पॉइंट आपको लिखना है कि because of this infolding, यहाँ से यहाँ तक की इनफोल्डिंग की वजह से इसका सरफेस एरिया बहुत ज़्यादा है। दूसरा पॉइंट आपको लिखना है कि विलस के अंदर ब्लड कैपिलरी और लैक्टियल है, blood capillary and lacteal is present inside the capillary. तीसरा पॉइंट आप लिख सकते हैं, the wall of the villus is made up of only one celled epithelium. So this one celled epithelium is helpful for absorption of food. छोटे-छोटे पार्ट जो डायग्राम रिलेटेड थे और जो थोड़ा स्टोरी बेस्ड क्वेश्चन बनते थे वो मैंने लिखे। अभी इस डाइजेशन में बहुत सारे ऑब्जेक्टिव और बाइल की इम्पोर्टेंस को आपको पढ़ना है। यानी एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो हमें इस चैप्टर में कवर करना होगा, that is bile. कोशिश करूँगी नेक्स्ट वीडियो आपके पास जल्दी आए और ये बाइल इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट करती है। तो फिर मिलते हैं आपसे, टाटा बाय बाय। लेकिन प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ शेयर करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you and have a nice day.